हेलो दोस्तों, अगर आपने भी वीडियो के थंबनेल और टाइटल को देख के क्लिक किया है तो इससे एक बात तय है कि आप भी कहीं ना कहीं एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स ढूंढ रहे हैं और एक ऐसा इनकम सोर्स आप ढूंढ रहे हैं जो कि ज़ीरो इन्वेस्टमेंट के साथ स्टार्ट किया जा सके और अच्छी खासी अर्निंग उससे कर सके। जी हाँ दोस्तों, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम ऐसी एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के बारे में बताने जा रहे हैं जिस इन्फॉर्मेशन को जानने के बाद आप घर बैठे अपने नए पुराने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके सिंपली व्हाट्सअप मैसेज सेंड करके एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स जनरेट कर सकते हैं और फर्स्ट डे से ही उसके अंदर आप अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक पूरा जरूर देखें, वीडियो बीच में स्किप ना करें जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। साथ ही चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग टिप्स और ट्रिक्स आपके लिए यहाँ लाते रहते हैं। तो जानकारी के लिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जिस ट्रिक की हम बात करने जा रहे हैं वो एक जेन्युइन ट्रिक है और वो हर एक कैंडिडेट के लिए हो सकती है, चाहे वो स्टूडेंट कैटेगरी से हो, चाहे वो किसी प्राइवेट या गवर्नमेंट जॉब सेक्टर में हो, या इसके अलावा कोई हाउस मेड या हाउस वाइफ हो, सभी के लिए ये जॉब एप्लीकेबल है। कोई भी एक कैंडिडेट जो फ्री टाइम में थोड़ा इंटरनेट यूज़ करके अपना व्हाट्सअप मैसेज सेंड करके इससे अर्निंग स्टार्ट कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आज के टाइम में शॉपिंग के लिए मोस्टली ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का हम यूज़ करते हैं, जिनके अंदर काफ़ी नामी जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है उनके अंदर फ्लिपकार्ट, amazon, मंत्रा, स्नैपडील, जबांग, काफ़ी सारी ऐसी ई कॉमर्स कंपनियां हैं जहां पे हम घर बैठे प्रोडक्ट्स परचेज करते रहते हैं। और उन्हीं के अंदर आज हम बात करने जा रहे हैं आपके सामने एक ऐसे प्लेटफॉर्म का जिसका नाम है amazon. जी हाँ दोस्तों, जिससे मोस्टली लोग ऑलरेडी वाकिफ़ है, उसकी सर्विस यूज़ करते हैं, लेकिन आज तक आप सर्विस यूज़ कर रहे हैं उसकी प्रोडक्ट शॉपिंग के लिए, लेकिन एक सर्विस एक्स्ट्रा उसकी आपको यूज़ करनी है, उस सर्विस का नाम है amazon affiliate marketing. जी हाँ दोस्तों, इस सर्विस का यूज़ करके आप उसके अंदर एक affiliate program से कनेक्ट हो जाते हैं और आप किसी भी amazon प्रोडक्ट को अगर आप रेफ़र करते हैं किसी अपने रिलेटिव्स को, फ्रेंड्स को, फैमिलीज़ को, कलीग्स को, किसी को भी, और वो आपके रेफ़र किए लिंक से अगर वो प्रोडक्ट शॉपिंग करता है तो उसका एक निर्धारित कमीशन जो हर कैटेगरी के प्रोडक्ट में अलग-अलग फिक्स होता है वो आपको as a earning, as a commission आपको मिलता है। यानी उससे आप अपना एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स बिल्ड कर सकते हैं। और ये डिपेंड करता है आपकी स्ट्रेटजी, आपकी मेहनत पे। जितना ज़्यादा रेफ़र करेंगे, जितने ज़्यादा आप कन्विंस करेंगे, जितना ज़्यादा आप डिज़ायर लोगों के लिए उससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स को सर्च करके उनको रिकमेंड करेंगे, उतनी ज़्यादा आपकी सेल होगी और उतनी ज़्यादा ही आपकी अर्निंग होगी। जी हाँ दोस्तों, तो किस तरीके से आप उसके अंदर कर सकते हैं, एक छोटा सा सिंपल प्रोसेस है। अ, कुछ स्टेप्स के अंदर आपको amazon affiliate program में अपना रजिस्ट्रेशन करना है और वो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप फर्स्ट डे से उसके अंदर अर्निंग कर सकते हैं। तो किस तरीके से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे जानने के लिए मैं ले चलता हूँ आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे।
पहले दोस्तों आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आपको amazon सर्च करना है।
जैसे ही आप amazon सर्च करेंगे, आपके सामने एक वेबसाइट शो होगी www.amazon.in। आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद amazon का होम पेज आपके सामने ओपन होगा। उसमें आप देख पा रहे हैं काफ़ी सारे प्रोडक्ट वगैरह सेलिंग के लिए यहाँ शो हो रहे हैं। यहाँ सबसे पहले अपने को यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्टर करने के लिए आप देख पा रहे हैं ऊपर टॉप में साइन इन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही साइन इन पे क्लिक करेंगे, यदि आपने पहले से amazon पर रजिस्टर कर रखा है तो आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल या पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। अगर अकाउंट नहीं है तो नीचे आप क्रिएट योर amazon अकाउंट से जाके अपना अकाउंट रजिस्टर कर सकते हैं और जो आईडी पासवर्ड आपको मिलेगा वो आप यहाँ डाल के उससे आप लॉगिन ले सकते हैं। जैसे मेरा पहले इसमें अकाउंट रजिस्टर्ड है, मैं उसी अकाउंट से यहाँ लॉगिन लेता हूँ। आईडी डालना, आईडी में मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी हो सकता है और उसके बाद जो पासवर्ड आपने उसमें सेट किया था वही पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल के लॉगिन करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप amazon वेबसाइट पे लॉगिन कर चुके हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ साइन इन का ऑप्शन हट गया और यहाँ पे मेरा नाम शो कर रहा है जिससे मैंने यहाँ पे लॉगिन लिया है। लॉगिन लेने के बाद आप देख पा रहे हैं इसके अंदर काफ़ी सारे प्रोडक्ट वगैरह की डिटेल्स यहाँ पे शो कर रहा है। इसमें सबसे पहले आप वेबसाइट के बॉटम पे जाएंगे, नीचे नीचे की तरफ पेज पे जाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे मेक मनी विथ अस, यानी आप किस किस तरीके से amazon के साथ अर्निंग कर सकते हैं वो सारे तरीके यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें सबसे पहले आ रहा है सेल ऑन amazon, यानी आप amazon पे अपने प्रोडक्ट सेल करके अर्निंग कर सकते हैं। चाहे आप बिजनेसमैन हैं या अपना कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं या कोई भी प्रोडक्टिविटी से संबंधित कोई कार्य करते हैं, उसको डायरेक्ट आप यहाँ रजिस्टर करके सेल कर सकते हैं। घर बैठे आप डिलीवरी आप डेस्टिनेशन पे प्रोवाइड कर सकते हैं, उससे आपको अच्छी खासी अर्निंग हो जाएगी। इसके नीचे दूसरा आप देख पा रहे हैं ये ऑप्शन शो हो रहा है, इसमें सेल अंडर amazon एक्सीलेटर, ये आपसे रिलेटेड नहीं है, इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है। और इसके नीचे आप देख पा रहे हैं थर्ड ऑप्शन आ रहा है बिकम एन एफिलिएट, जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। यानी आप amazon के एक एजेंट या एफिलिएट बन के आप उसके प्रोडक्ट शेयर करिए और शेयर करने के बाद आप यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने पेज ओपन होके आ रहा है, वहाँ पे आपको करना साइन अप, यानी आपको amazon affiliate के पहले लिए आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आप साइन अप पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करेंगे तो ये नेक्स्ट विंडो आपके सामने ओपन होके आएगी। यहाँ पे आपको सबसे पहले ही पहले इसमें डिटेल इसमें फिल करने के लिए कह रहे हैं वो है अकाउंट इन्फॉर्मेशन, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है आपको यहाँ फिल करनी है। फोर स्टेप में इसकी डिटेल फिल करनी होती है, जिसमें फर्स्ट स्टेप की अपन डिटेल इसमें देख पा रहे हैं अकाउंट इन्फॉर्मेशन की, वो नीचे फिल करके इसमें देखते हैं। यहाँ शो कर रहा है योर अकाउंट इन्फॉर्मेशन, यानी to whom should we issue payment, यानी हम जो पेमेंट आप हमारे प्रोडक्ट सेल करवाएगा उसको पेमेंट किस एड्रेस पे या किस बंदे को यहाँ हम प्रोवाइड करेंगे वो डिटेल आप चेक कर सकते हैं। यहाँ मेरा एड्रेस, नाम और सारा इसमें ऐड कर रखा है, मैं इसी को चूज कर सकता हूँ। अगर ये अलग है मेरा इसमें कुछ तो मैं इसमें एडिट करके दूसरा एड्रेस भी ऐड कर सकता हूँ। सेकंड आ रहा who is the main contact for this account, यानी कौन बंदा है जो इस अकाउंट को ऑपरेट करता है उससे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो उसमें कहते हैं द पेई लिस्टेड अबाउ, यानी जो डिटेल ऊपर शो कर रहा है वही उसमें मेन बंदा है और उसी से अपने को सारा कांटेक्ट करना होता है। नेक्स्ट है फॉर यूएस टैक्स पर्पज, यानी अगर अपन out of other country के हैं तो इसमें यस करना, अदरवाइज टोटल इंडियंस है तो इंडियंस के लिए अपने को नो पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट स्टेप आएगी आपकी website and mobile app list. इसमें amazon अपने से पूछ रहा है कि यदि आपके पास कोई वेबसाइट बना रखा है या आपकी कोई मोबाइल एप्लीकेशन है तो आप उसका रेफरेंस या उसका लिंक आप यहाँ पे दे सकते हैं जिसके थ्रू आपका प्रोडक्ट शेयर किया जाएगा। तो सबसे पहले आ रहा है enter your website. Enter your website में आप, ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ वेबसाइट बनी हुई हो या आप पैसे दे के वेबसाइट बनाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे अपन वेबसाइट की जगह अपने फेसबुक अकाउंट, सोशल अकाउंट जो होता है उसका लिंक यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। वो एक तरीके से वेबसाइट का यहाँ पे काम करेगी। और वैसे तो ये इसमें मैंडेटरी है, यानी ये जब तक जब तक इसमें अपन लिंक नहीं भरेंगे तो ये आगे अपन स्टेप नहीं कर सकते। इसके लिए सबसे पहले अपने फेसबुक अकाउंट पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद जो टॉप पे यूआरएल में फेसबुक का जो लिंक इसमें आ रहा है उसको यहाँ से सेलेक्ट करके आपको कॉपी कर लेना है। और इसको कॉपी करने के बाद आपको सेम उसी amazon पेज पे जाना है और वहाँ जाके उसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको ऐड पे क्लिक करना, तो वो आपका वेबसाइट की जगह फेसबुक का लिंक इसमें ऐड हो जाएगा। सेकंड आ रहा है इसमें enter your mobile app URL. यदि आपकी कोई मोबाइल एप्लीकेशन आपने बना रखी है, आपने रजिस्टर कर रखा है तो वो भी यहाँ डाल सकते हैं। अगर नहीं है तो इसको खाली छोड़ दीजिए, ये मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे थर्ड स्टेप आएगी आपकी प्रोफाइल की। प्रोफाइल में फर्स्ट आ रहा आपका ये what is your preferred associate store ID, यानी आपका कोई स्टोर हो जो उसकी कोई आईडी हो तो यहाँ डाल सकते हैं। फिलहाल अपन कुछ भी टाइप कर सकते हैं, इसमें वन टू फाइव अपन ने डाल दिया, कोई दिक्कत नहीं है। योर वेबसाइट लिस्ट में अपना फेसबुक लिंक शो कर रहा है, मोबाइल ऐप लिस्ट में अपने को कोई डालने की आवश्यकता है नहीं। फिर आ रहा है व्हाट आर यू वेबसाइट और मोबाइल ऐप्स अबाउट, यानी आपकी वेबसाइट और मोबाइल ऐप किसके बारे में है। तो अपन ने फेसबुक उसमें लिंक दिया तो यहाँ डाल सकते हैं सोशल नेटवर्क, यानी अपनी फेसबुक साइट जो है वो सोशल नेटवर्क साइट है, तो वो यहाँ पे अपन डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं।
उसके आगे नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आ रहा है which of the following topics best describe your website और मोबाइल ऐप, यानी आपकी मोबाइल ऐप और जो वेबसाइट है वो कौन से टॉपिक आपको उसमें डिस्क्राइब करती है। तो इसमें अपन सेलेक्ट कर सकते हैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी, और सेकंड प्रायोरिटी पे आपको लेना है एजुकेशन स्कूल रेफरेंस, या इसमें अपन अपनी आवश्यकता अनुसार दूसरा ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद अपना नेक्स्ट अदर टॉपिक भी हो तो उसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं तो रहने दीजिए। फिर नेक्स्ट आता है what type of Amazon item do you intend to list on your website और मोबाइल ऐप। आप किस प्रकार के आइटम आपकी मोबाइल ऐप और वेबसाइट पे शो करना चाहते हैं, उनको शेयर करना चाहते हैं। तो यहाँ अपन सारे जेन्युइन या नॉर्मली यूज आने वाले प्रोडक्ट है सभी पे टिक मार्क कर सकते हैं, जैसे बुक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है, मूवी म्यूजिक गेम्स है, क्लोथिंग्स है, शूज़ है, ज्वेलरी है, सभी इसमें टिक कर देंगे। नेक्स्ट आता है व्हाट टाइप योर वेबसाइट और मोबाइल ऐप, तो इसमें अपन सोशल मीडिया ऐप उसमें सेलेक्ट कर देंगे, क्योंकि अपनी वेबसाइट एक सोशल साइट है वो चूज कर देंगे। और सेकंड में वही सोशल मीडिया साइट या आ, उसमें अदर भी अपन कर सकते हैं या वेब पोर्टल कर सकते हैं, इनमें कोई इशू नहीं आता, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है traffic and monetization, traffic and monetization, इसमें ये नेक्स्ट आ रहा है आपने how do you drive traffic to your website, यानी आपकी जो ये वेबसाइट है इस पे लोग किस प्रकार से उसमें एंटर करते हैं, आपको पैसे दे के उसमें लोग कोई चीज़ देख पाते हैं या कोई एडवर्टाइजमेंट देख पाते हैं या ईमेल के थ्रू देख पाते हैं, उसमें क्या चीज़ है, तो वो यहाँ से टिक करना। तो अपने को अपने फेसबुक इसमें सोशल साइट का लिंक दिया, तो यहाँ से सोशल नेटवर्क यानी अपने को प्रोडक्ट को शेयर करने पे जो भी लोग देखेंगे वो फेसबुक के थ्रू देखेंगे, तो इसमें सोशल नेटवर्क अपन ने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद नेक्स्ट आता है how do you utilize your website and apps to generate income, यानी आप अपनी वेबसाइट से किस तरीके से अर्निंग करते हैं और किस तरीके से आप उसमें अपना पैसा कमा सकते हैं। इसमें अपने को फर्स्ट ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, जैसे इसमें आ रहा है select primary and select secondary, तो प्राइमरी में अपने को सेलेक्ट करना है, इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद इसमें अपन सेलेक्ट करेंगे ई कॉमर्स ऑनलाइन रिटेल, यानी अपन एक प्रोडक्ट शेयरिंग का काम करें, ई कॉमर्स का काम करें, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। और सेकंड में आपको अदर affiliate प्रोग्राम पे करना है, जो अपन इसमें सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है how do you usual build links, यानी आप लिंक कैसे क्रिएट करेंगे, वो आप एच टी एम एल एडिटर में करेंगे, मैनुअली करेंगे या कंटेंट मैनेजमेंट में करेंगे, वो आपको इसमें अदर पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आता है how many total unique visited do you website and apps get per month, यानी आपके वेबसाइट और मोबाइल ऐप में कितने विजिटर मंथ में विजिट करते हैं, आपकी वेबसाइट को सर्च करते हैं। तो अगर आप स्टार्टिंग में कर रहे हैं तो इसमें नॉर्मली 501 से 5000 तक अपन चूज कर सकते हैं, स्टार्टिंग में ट्रैफिक इतना ही रहता है, अगर बाद में आप काम करते हैं तो बढ़ जाता है। नेक्स्ट है what is your primary reason for joining the Amazon associate program, तो उसमें अपना को चूज करना है टू मोनिटाइज माई साइट या अदर, अदर पे आप इसमें क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट है How did you hear about us, यानी आपने amazon affiliate program के बारे में कहाँ से सुना। आपने amazon साइट से देखा, ऑनलाइन सर्च किया या किसी के रेफरेंस से सुना, तो आप इसमें ऑनलाइन सर्च मेंशन कर सकते हैं। वेबसाइट की डिटेल अपने को यहाँ से मिली। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आती है, उसमें आपको जो कैप्चा कोड यहाँ पे इमेज में शो हो रहा है एज इट इज़ आपको यहाँ पे फिल करना है। कोई कैपिटल में है तो कैपिटल में लिखना है, स्मॉल में है तो स्मॉल में लिखना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्म्स, जो आपको जो भी इसकी टर्म एंड पॉलिसी है यहाँ से आप पीडीएफ फाइल रीड कर सकते हैं और रीड करने के बाद यहाँ टिक मार्क करके आप उसको एग्री कर दीजिए। एग्री करने के बाद फिनिश का ऑप्शन आ रहा है, आप फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप फिनिश पे क्लिक करेंगे आपके सामने पॉपअप विंडो ओपन हो गई। इसमें देख पा रहे हैं आप यहाँ पे लिखा हुआ है congrats thanking you for applying to Amazon dot in associate program, यानी आप amazon एसोसिएट प्रोग्राम पे आपका वेलकम है और आपकी यूनिक एसोसिएट आईडी यहाँ पे जनरेट हो चुकी है जो आप इस स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। आपको यहाँ से ये स्क्रीनशॉट इसको ले लेना फ्यूचर रेफरेंस के लिए। और उसके बाद आता है enter your payment and tax information. यदि आप अपना अकाउंट इसमें अभी जोड़ना चाहते हैं जिसके अंदर आपको पेमेंट रिसीव होगा आपकी कोई भी अर्निंग होने पे, तो अभी इसमें ऐड कर सकते हैं। यदि आप अभी ऐड नहीं कर करना चाह रहे हैं तो आप उसको लेटर भी कर दीजिए, बाद में भी मतलब उसमें आप अकाउंट डिटेल ऐड कर सकते हैं। वो अकाउंट डिटेल फिलहाल हम बाद में ऐड करेंगे, इसको अभी लेटर पे क्लिक कर रहे हैं। तो लेटर पे क्लिक करने के बाद अपना जो amazon affiliate प्रोग्राम था वो रजिस्टर अपन ने उसके लिए रजिस्टर कर लिया है। और रजिस्टर करने के बाद अपने को फिर से एक बार गूगल पे उसको पेज को क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद फिर से गूगल पे amazon सर्च करना है। amazon सर्च करने के बाद amazon वेबसाइट पे लॉगिन लेना। जैसे हम amazon वेबसाइट पे लॉगिन लेंगे, अब आप देख पा रहे हो यहाँ पे amazon का जो पहले हमने होम पेज देखा था और अब जो होम पेज देख देख रहे हैं उसमें कुछ डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा होगा। जैसे यहाँ पे यूआरएल बार के नीचे एक नई बार इसमें और ऐड हो गई है, ये देख पा रहे हैं amazon एसोसिएट साइट स्ट्रिप, यानी ये अकाउंट, ये बार आपको दिखा रही है कि आपका जो ये अकाउंट है ये एक amazon एसोसिएट का अकाउंट है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं fancy earning extra commission from your social media account, sign up for the Amazon influencer program. यहाँ पे देख पा रहे हैं कोई भी प्रोडक्ट अभी अपने को शेयर करना है तो सबसे पहले इसको सर्च बार में सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद उसको प्रोडक्ट नीचे इसमें लिस्ट शो होगी। शो होने के बाद जैसे मान लीजिए अभी ये मोबाइल अपन देख पा रहे हैं, इसी मोबाइल को अपने को लिंक जनरेट करके शेयर करना है। फिर इसको जो परचेज करेगा तो उसका रेफरल लिंक से जो करेगा उसका कमीशन अपने को अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले प्रोडक्ट अपन ने सर्च करके इसमें शो कर लिया। उसके बाद ऊपर उसी बार पे जाना है, यहाँ पे आ रहा है गेट लिंक, यानी आपको अगर लिंक उसका जनरेट करना है तो टेक्स्ट में चाहिए तो टेक्स्ट पे और इमेज में चाहिए तो इमेज में। ज़्यादातर लिंक अपन टेक्स्ट में ही उसमें यूज आता है। तो यहाँ से जैसे ही टेक्स्ट पे क्लिक किया, ये नीचे आप देख पा रहे हैं एक इसका लिंक जनरेट हो गया। इस मोबाइल को परचेज करने के लिए एक इसका लिंक यहाँ पे जनरेट हो गया। इसको यहाँ पे कंट्रोल सी से आपको कॉपी कर लेना है, सेलेक्ट करके कॉपी कर लेना है। और कॉपी करने के बाद इसको अपनी फेसबुक जो अपन ने सोशल साइट दी थी वेबसाइट की जगह, उस पर आप इसको पोस्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा व्हाट्सअप पे और अदर आपकी कोई वेबसाइट है, अपने रेफरल फ्रेंड्स है, उनको आप टेक्स्ट मैसेज किसी भी तरीके से आप रेफ़र कर सकते हैं। जैसे फेसबुक पे आपको यहाँ पे पोस्ट करना है, जैसे अपन ने यहाँ पे पोस्ट पे जाके इसका लिंक पेस्ट किया है, आप देख पा रहे हो वो मोबाइल जो अपन वहाँ देख पा रहे थे, पूरी डिटेल उसकी यहाँ पे शो कर देगा। और जैसे ही कोई भी विजिटर या कोई भी बंदा इस मोबाइल के लिंक पे क्लिक करेगा, वहाँ से ऑर्डर परचेज करेगा। ऑर्डर परचेज करने के बाद वो वहाँ का ऑर्डर सोल्ड हो जाएगा। सोल्ड होने के बाद उसका जो फिक्स कमीशन है, जो भी उसका रहता है मार्जिन, वो आपके अकाउंट में within timeline as per Amazon policy आपको अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। उसके बाद आप amazon से यहाँ पे अर्निंग का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपने कितने प्रोडक्ट रेफ़र किए हैं और उस पर आपने कितना कितना अर्निंग किया है। फिलहाल अपना अकाउंट नया रजिस्टर किया, अपने रेफरल से किसी ने परचेजिंग नहीं की है, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं अपन चाहे तो टुडे की हिस्ट्री देख सकते हैं, यस्टरडे की देख सकते हैं, लास्ट सेवन डे की देख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी अपनी समरी और फीस और बाउंटीज सभी के अंदर जीरो जीरो शो कर रहा है, क्योंकि अभी तक अपने अकाउंट से किसी ने भी अर्निंग नहीं की है और अपन ने प्रोडक्ट रेफर करके किसी को परचेज करने के लिए नहीं बोला है। तो जैसे जैसे अपन रेफ़र करेंगे, जैसे जैसे वहाँ से लोग परचेज करेंगे, वैसे वैसे यहाँ पे आपका अपडेट होता जाएगा कि आपने इतना अर्निंग कर लिया, इतना वो कर लिया। तो सारी जानकारी आप यहाँ आसानी से देख सकते हैं। ये एक बहुत ही ईजी तरीका है जिससे आप घर बैठे आसानी से अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं।
साथ ही आप ये भी देख सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी का प्रोडक्ट सेल करने पे आपको कितना परसेंट कमीशन मिलेगा। जैसे कि आप चार्ट में देख पा रहे हैं, यहाँ पे लग्जरी ब्यूटी amazon कॉइन्स पे आपको टेन परसेंट कमीशन मिलेगा। Furniture, home home improvement, lawn and garden type product पे आपको एट परसेंट मिलेगा। Headphone, beauty and musical instrument पे आपको एट परसेंट मिलेगा। ये सारी जानकारी आप यहाँ से देख देख सकते हैं।
वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो रेड बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास मिल जाती है। धन्यवाद।